जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल BIOLOGY ADDA में। तो फ्रेंड्स, जैसे कि आपने थंबनेल में देखा है कि इस वीडियो में हम लोग TEST TUBE BABY और IVF के बारे में जानने वाले हैं। तो फ्रेंड्स, ये TEST TUBE BABY होता क्या है, IVF क्या होता है, इसको हम लोग समझेंगे। लेकिन सबसे पहले एक आपको बात बताते हैं, आखिर TEST TUBE BABY और IVF की आवश्यकता क्यों पड़ी। तो फ्रेंड्स देखिएगा, जैसे कोई स्त्री और पुरुष है, अनप्रोटेक्टेड सेक्सुअल इंटरकोर्स के बाद भी जो स्त्री है वो प्रेग्नेंट नहीं हो पा रही है, यानी उनके संतान नहीं हो पा रहे हैं। तो फ्रेंड्स उनके पास एक चांस होता है जिसे क्या कर सकते हैं, वे, अ, जो स्त्री है वो म-, मदर बन सकती है और जो पुरुष है वो फादर बन सकते हैं। अब ये जो चांस है वो है फ्रेंड्स TEST TUBE BABY। अब TEST TUBE BABY में कैसे क्या किया जाता है उस प्रोसीजर को हम लोग देखने वाले हैं। तो फ्रेंड्स एक एक बात को आप समझेंगे कि TEST TUBE BABY का आखिर कैसे तैयार होते हैं। तो फ्रेंड्स देखिएगा, अब यहाँ पे देखिए कुछ प्रोसीजर है, कुछ स्टेप है जिसको फॉलो करके TEST TUBE BABY तैयार की जाते हैं। तो फ्रेंड्स देखिएगा, सबसे पहले क्या होता है, जो स्त्री है उसको हार्मोन का इंजेक्शन दिया जाता है। फ्रेंड्स क्या करते हैं, उसको हार्मोन का इंजेक्शन दिया जाता है। अब यहाँ पे एक बात रहा कि हार्मोन का इंजेक्शन क्यों दिया जाता है, तो बात को समझिएगा। जैसे कि आपको ये रिप्रोडक्टिव सिस्टम दिख रहा है और यहाँ पे ये जो आपको दिख रहा है फ्रेंड्स, इसको हम लोग कहते हैं अंडाशय, यानी कि इसको हम लोग ओवरी कहते हैं। अब देखिएगा फ्रेंड्स, ये जो अंडाशय है, अब क्या होता है, जब हार्मोन का इंजेक्शन दिया जाता है तो अंडाशय के अंदर डेवलप होते हैं, विकसित होते हैं क्या, तो फ्रेंड्स अंडाशय के अंदर विकसित होते हैं एग। अब इस एग को क्या कर लेते हैं, इस अंडाशय से बाहर निकाल लिया जाता है। क्या किया जाता है फ्रेंड्स, इस अंडाशय को बाहर निकाल लिया जाता है। देखिए इस एग को अंडाशय से बाहर निकाल लिया गया। अब क्या किया जाएगा फ्रेंड्स, ठीक है, अंडाशय से बाहर निकाल करके एक डिश के अंदर, एक डिश के अंदर रख दिया जाएगा। ठीक है, ओके। अब बात को थोड़ा सा समझेंगे। अब देखिए ये जो अंडाशय है उसको हमने क्या कर लिया, एक डिस्क के अंदर रख लिया। ठीक है, फिर हमने जो पुरुष है उससे स्पर्म को लिया और दोनों को हमने मिला दिया। अब फ्रेंड्स डिस्क के अंदर जब हमने ओवम यानी जो अंडाणु है और जो ये शुक्राणु है दोनों को जब रख दिया तो नॉर्मली जैसा निषेचन होता है वैसा निषेचन हुआ। अब फ्रेंड्स क्या हुआ, निषेचन हुआ यहाँ पे, यानी ये ओवम है और ये स्पर्म है, दोनों मिल गए तो फ्रेंड्स जाइगोट बना और इस प्रक्रिया को हम लोग कहते हैं निषेचन कहते हैं, यानी कि ओवम और स्पर्म का मिलने की प्रक्रिया को निषेचन कहते हैं। अब देखिए फ्रेंड्स, जब निषेचन हो गया तो जाइगोट बना और जाइगोट विकसित हुआ तो क्या बना, एम्ब्रियो बना। अब देखिए, अब इस एम्ब्रियो को हम करते क्या है, तो फ्रेंड्स इस एम्ब्रियो को हम इंक्यूबेटर में रख करके डेवलप कराते हैं। कुछ दिन तक डेवलप कराने के बाद क्या करते हैं फ्रेंड्स, तो बात को समझिएगा, ये एक जो मादा है उसका ये प्रजनन तंत्र है, जिसमें आपको ये जो संरचना दिख रही है फ्रेंड्स, ये है इसका गर्भाशय, आम बोलचाल की भाषा में बच्चेदानी कहते हैं और इंग्लिश में इसको यूट्रस कहते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए, जो एम्ब्रियो बन चुका है, इसके अंदर इंक्यूबेटर में एम्ब्रियो बन चुका है, उस एम्ब्रियो को करेंगे क्या, तो जो ये मादा है उसके गर्भाशय में पहुंचा दिया। ठीक है फ्रेंड्स, ये जो एम्ब्रियो है उसको क्या कर दिया गया, तो उसके गर्भाशय में पहुंचा दिया गया। अब बात को समझेंगे, अब इसको कुछ दिनों के लिए ऐसे ही छोड़ दिया जाता है, फिर कुछ दिन के बाद अल्ट्रासाउंड करा करके देखा जाता है कि ये जो एम्ब्रियो है वो मादा के गर्भाशय की दीवार में जाकर के धंसा है या नहीं है। अगर धंस गया है तो समझेंगे कि जो स्त्री है वो प्रेग्नेंट हो चुकी है। ठीक है फ्रेंड्स, वो प्रेग्नेंट हो चुकी है। अब क्या होगा, आगे का जो डेवलपमेंट है, आगे का जो विकास है शिशु का, वो उस स्त्री के गर्भाशय में हो रहा है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे जो शिशु विकसित होगा ना इस प्रक्रिया के द्वारा, तो फ्रेंड्स इसी को हम लोग कहते हैं TEST TUBE BABY कहते हैं। क्या फ्रेंड्स, TEST TUBE BABY कहते हैं। अब एक बात रहा कि आखिर ये IVF होता क्या है, IVF होता क्या है। तो फ्रेंड्स देखिएगा ये IVF आखिर होता क्या है। तो देखिए फ्रेंड्स, IVF को के फुल फॉर्म की बात करेंगे तो IVF का फुल फॉर्म होता है in vitro fertilisation. In vitro fertilisation, बात को समझेंगे। हमने क्या कर लिया फ्रेंड्स, हमने एक मेल से स्पर्म ले लिया और स्त्री से हमने क्या कर लिया, तो स्त्री से हमने ओवम ले लिया। अब इन दोनों को बॉडी के बाहर, कहाँ फ्रेंड्स, इन दोनों को बॉडी के बाहर, ठीक है, जैसे कि डिस्क था ना, इन बॉडी के बाहर क्या कर दिया, दोनों को हमने मिलाया। अब जब दोनों को मिलाया फ्रेंड्स, तो यहाँ पे क्या हुआ, जो फर्टिलाइजेशन हुआ, यानी कि यहाँ पर जो फर्टिलाइजेशन हो रहा है फ्रेंड्स, जो फर्टिलाइजेशन यहाँ पे हो रहा है वो जो स्त्री है उसके शरीर के बाहर हो रहा है। क्या फ्रेंड्स, स्त्री के शरीर के बाहर हो रहा है। जब स्त्री के शरीर के बाहर होता है फ्रेंड्स, तो इसी को हम लोग कहते हैं इन विट्रो फर्टिलाइजेशन। तो फ्रेंड्स I hope कि TEST TUBE BABY के बारे में हमने आपको जो भी बताया आपको समझ में आया होगा, और IVF क्या होता है ये भी आपको समझ में आया होगा। तो फ्रेंड्स अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर करेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक प्यारे से टॉपिक के साथ, एक बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।